हेलो स्टुडेंट्स मैसेल्फ सेंसिंग रावत असेस्टेंट प्रोफेशर डिपार्टमेंट और मेकेनिकल इंजिनेरिंग और आइटेम जीवाई अकॉर्डिंग टू आर्जी पीवी स्कीम और डिप्लोमा थर्ड सेमेस्टर आपका एक सब्जेक्ट है मसीन टूल टेक्नलोजी दी 502 तो यहां पर हम उसका ओबर वीव देखेंगे मसीन टूल टेक्नलोजी का जिसमें आपका प्रीक्टिउस़ाइट नॉलेज प्रीक्टिउ सैंट ओइंड कोर्स अब्जेक्टिब क्या है इस्टीम आप मसीन टूल टेक्नलोजी स्लेबस क्या है सब्जेक्ट का एंडटis एक्टिविटी लेक्चर प्लान, लिस्ट आप एक्सपेरिमेंट्स, लर्निंग आउटकम्स क्या है, मसीन टूल टेकनलोजी के, रिसर्च इसको इसके बारे में डिसकस करेंगे, तो यह आपका सब्जेक्ट का एक ओवर्विव है, कि पूरे सेमेस्टर में आपको किस तरीके से क्या-क्या तो सबसे पहले, प्रियूरिक्ट्यूसाइट नॉलेज, मटशील टूल टेकनलोजी को स्टेडी करने के लिए, आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, वर्क्स ओप प्रेक्टिस, माटेरियल्स टेकनलोजी, एंड मैनुफेक्ट्चरिंग प्रोसेस के बारे में, ठीक है, य मसीन टूल टेकनलोजी, जो सबजेक्ट है आपका, उसको समझ सकते हैं, इस्टेडी कर सकते हैं, आसानी से आपकी समझ में भी आएगा, ठीक, तो इसके बाद आपके अब्जेक्टिब्स और मसीन टूल टेकनलोजी, तो यहाँ पर, आज ए मेकेनिकल इंजीनियर, आपको, जो मेन अब्जेक्टिब हैं, मसीन टूल टेकनलोजी के, तो एज ए मेकेनिकल इंजीनियर, आपको पता होना चाहिए, आपको नौलेज होनी चाहिए, डिफरेंट टाइप्स की मेनुफेक्टिरिंग प्रोसेस के बारे में, किस तरीके से किसी रॉव माटेरियल को आप यू यूजफिल प्रोड़क्ट में, कनवर्ट करेंगे, तो यहां पर जो डिफरेंट ऑपरेशन से हैं, डिफरेंट मेनुफेक्टिरिंग प्रोसेस हैं, तो उसके लिए जो मसीन टूल्स आप यूज़ कर रहे हैं, जो किस टाइप का, कौन सा मसीन टूल यूज़ करना है, तो यह सभी पॉइंट्स, यह सभी अबजेक्ट आपके रहेंगे, मसीन टूल टेकनलोजी की, किस तरीके से कौन सा ऑपरेशन किस मसीन पर परफॉर्म करना है, तो बेसिकली जो मसीन टूल टेकनलोजी सबजेक्ट है आपका, उसको स्टेडी करने के बाद, एक तरीके से आप मै इस मसीन टूल के थरूब वो मैनफेक्ट्रिंग प्रोसेस या जो ऑपरेशन से वो परफॉर्म होंगे, यह आप आसानी से कर सकते हैं, तो सबसे पहले, इंट्रोडेक्शन आप मसीन टूल टेकनलोजी, मसीन टूल टेकनलोजी के अंदर, जो भी आपकी मैनफेक्ट्रिंग प्रोसेस और उसके अक्रोडिंग हैं कि मैनफेक्ट्रिंग प्रोसेस क्या होता है, या रौ माटेरियल से दे बिखेना है, तो इन सभी या प्रोसेस के यूज करके आप raw material से useful product में convert करते हैं तो यहां पर machine tool technology के अंदर जो metal cutting वाला पार्ट है भू manufacturing process आपका यहां पर आता है ठीक है वहां पर क्या होता है material को आप cut करके material को remove करके जो भी raw material है जो भी product है उसको आप desired shape and size में लाते हैं तो वह operation आपका क्या कहलाता है metal cutting तो यह में आपकी metal cutting manufacturing जो process है उस manufacturing process के जितने भी operations है वह आपके यहां पर machine tool technology के अंदर आप study करेंगे ठीक है जैसे टर्निंग operation है जो की लेट machine पर perform होता है या आप super finishing operations कहें वह आपके grinding wheels या grinding process के तुरू perform होता है ठीक है या gear manufacturing करें ठीक है तो वह machine है ठीक है और उसके क्या-क्या parts है किस parts का क्या function है वर्किंग and construction उसका कितने types की machine रहती है और किस तरीके से वह work करती है और कौन-कौन operation उस machine पर perform कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर raw material से आप useful product बना रहे हैं movement करवाता है और उसी movement के कारण वहां से work piece से material रिमूव होता है और आपका product तयार होता है तो यह machine tool technology डिफरेंट टाइप्स की machines है इसमें लेट मसीन है से पर मसीन है ग्रैंडिंग मसीन है मिलिंग मसीन है तो इन सभी machines के बारे मां आपको study करनी है किस तरीके से कौन-कौन से operation इन machines पर perform होते हैं इसके बाद है scheme of the subject तो machine tool technology d502 आपका theory as well as आपका practical subject है जिसमें six credit रहेंगे और total जो marks है वो आपका 150 का रहता है 70 marks आपका end same रहेगा mid same रहेंगे दो mid same होंगे पूरे semester में जिसमें से average marks आपके दिये जाएंगे जो की 20 में से रहेंगे ठीक है इसके साथ theory quiz रहता एक गुद्धस number का रहेगा जिसमें आपका class में किस तरीके से performance है उसके अलावा जो quizzes आप conduct करा रहे हैं उसमें कितने marks है आपके ठीक है उसके अलावा main point रहता है attendance का तो attendance का criteria आपका येसी quiz में और जो आपका practical work है उसमें जो term work है वहां पर आपका apply होता है ठीक है तो इस तरीके से जो theory वाला slot है वो आपका 100 number का रहेगा end same mid same और कुछ को मिलाके ठीक है और practical जो section है आपका उसमें जो end same है वो आपका 30 number का है ठीक है और जो TW है जहां पर आप lab work में जो lab work में experiment perform करेंगे ठीक है lab performance कैसी है उसके according वहां पर आपका वायवा की number हुए या internal वायवा है उसके अलाबा attendance है lab में कौन-कौन experiment आपने perform की है उसके basis पर जो टंबर के 20 marks है उसमें से आपको दिये जाए तो total marks इस तरीके से आपके 150 है और जो total credit है subject का वो 6 है तो यह आपके आर जी पीवी की इसकी में मसीन टूल टेक्नलोजी की तो इसके बाद syllabus तो जैसा कि मैंने बताया कि कि लेट मसीन है से पर मसीन है डेलिंग मसीन है तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप्स के मसीन टूल्स से हैं जिसका आप यूज करके raw material से आप यूजफुल product प्रिपेर करते हैं त्यार करते हैं तो इसमें सबसे पहला है फिस्ट उनिट है introduction और मसीन टूल टेक्नलोजी के मसीन टूल्स होते क्या है तो फिस्ट उनिट में के वल इतना ही है कि इंट्रोडक्शन तक हमसीन टूल्स तक बेसिकली मसीन टूल्स क्या है twee मशीन धिन बताया मैंने जोकी वर क्टिंट दौनों को होल्ड करती है और दौना को मुवर्टक्ट्ट का जो मेकेनेज्ब में वह मसीन टूल रोटरी मूमेंट हो या लिनियर मूमेंट हो तो उसके कारण क्या होगा वहां से मटेरियल चिप्स के फॉर्म में रिमूव होना स्टार्ट हो जाएगा तो जैसी आपकी रुक्वाइट से पंड साइज उसमें आप उसे चेंज कर लेंगे कंवर्ट कर लेंगे तो यहां पर डिफरेंट जो पेरामीटर से डिफरेंट जो आपके पॉइंट से मेटल कटिंग के लिए उनकी इस्टेडी करेंगे जैसे कितना फोर्स लगना हैं कितने टाइप्स की चिप्स के फॉर्म में माटेरियल रिमूव होता है ठीक है इसके अलावा उस फोर्सेस को कम करने के लिए अपन कौन सा लुब्रिकेंट यूज कर सकते हैं या जो कटिंग फ्लड है वो यूज कर सकते हैं ठीक है कितने एंगल्स रहेंगे cutting tool का shape and size क्या है machine tools कितने types के होते हैं तो यह सभी theoretical जो parameters हैं उनकी study करेंगे आप unit second के अंदर metal cutting theory उसके बाद main point start होता है unit third से machine tools के types तो unit third है आपका lat machine जिसमें आपके basically अपन machine tool को 4 category में आप आप उसे study करेंगे सबसे पहले introduction उसके बाद आपका classification के different types के machine tool होंगे जैसे lat machine है तो different types के lat machines है तो classification classification के बाद specification specification मतलब कितने power की monitor वहाँ पर यूज कर रहे हैं किस्तने length का work piece maximum आप वहाँ पर बग कर सकते हैं उसके उपर कितने thickness का work piece होना चाहिए तो इस तरीके से ये specifications रहेंगे machine tool के तो specification के बाद working and construction के different parts क्या है और उन parts का काम क्या है उनका function क्या है तो लाश्ट आता है आपका different operations operations जो कि उस machine tool पर perform किये जा सकते हैं तो जितने भी machine tools हैं उनको इनी category में आप divide करें और explain करें और study करें जैसे पहला introduction दूसरा classification तीसरा specification और फोर्थ आपका working and construction और फिप्थ डिफरेंट टाइप्स के operations जो कि उस machine tool पर perform होगी तो इन पांच category में आप उसको divide करके study करें एसे unit fourth है उसमें shaper machine है dealing machine है broaching machine है तो यह सभी जो machines है उनके बारे में आपको study करने है unit fifth milling machine special तो grinding machine है unit six seven special purpose machines unit eight है आपकी jigs and fixers जो की holding device है cutting tool और work piece के लिए unit nine है machine tool drives के किस तरीके से आप machine tool को drive कर रहे हैं तो different type का mechanism होता है different types के arrangement होते है तो वह आप unit nine के अंदर पड़ेंगे unit 10 है आपकी plastic molding तो nine तक तो सभी जो की आपके units है सभी जितने भी machine tools है वह metal के लिए metal के ऊपर आप work कर रहे हैं ठीक लेकिन unit 10 के अंदर प्लास्टिक molding तो प्लास्टिक molding के अंदर क्या है जो plastic है उससे किस तरीके से आप product prepare करते है है प्रोडक्ट manufacture करते हैं तो वह unit 10 के अंदर आएगा तो इस तरीके से आपका यह syllabus है according to rgp में तो इसके बाद lecture plan तो किस तरीके से आप लेक्चर प्लान किये गए हैं आपके लिए तो सबसे पहले आपको LMS पर आपका जो class online class वो conduct होगी ठीक तो उससे पहले आपको एक video lecture की link मिलेगी जिसमें clearly आपको पहले ही clear हो जाएगा कि किस topic के उपर आपको online class लेनी है ठीक और तो उससे कुछ points आपके दिमाग में आएंगे तो उन points को आप महां online class में clear कर सकते हैं doubt को clear कर सकते हैं उसके अलावा हर जो lecture रहेगा online class रहेगी उसके बाद quiz conduct किया जाएगा ठीक है जिससे आपको जो भी आपने study किया है उस class के अंदर उस video के अंदर तो उन points का आपको पता चलेगा किस तरीके से जो video है या जो online class है उससे आप study करें ठीक है ऐसे ही हर class के बाद sorry हर unit के बाद आपको एक assignment दिया जाएगा या कहें weekly assessment होगा ठीक है जो की quiz रहे हैं आपके हर lecture के बाद ऐसे ही आपका हर unit के बाद आपको assignment दिया जाएगा ठीक है और हर unit start होने से पहले different tutorials दिये जाएंगे जो कि आपको solve करने है conduct करने तो यह आपका lecture प्लान रहेगा इस तरीके से क्योंकि अभी covid-19 की वेज़े से offline classes आपकी perform नहीं हो पा रही है ठीक है तो उसके लिए इसके बाद list of experiments तो basically यह जो list of experiment यह भी आपका online जो lab है उसके according prepare किया गया है कि यहां पर जो भी आपके study वाले जो experiment है वो रखे गए ठीक है जैसे पहला है आपका study of lead machine study of super machine study of drilling machine study of milling machine study of grinding machine ठीक है तो यह सभी list of experiments इसके अलाबा ABC activity ठीक है तो यहां पर ABC activity भी आपका online जो classes रहेंगी उसके according ही यह activity prepare की गई है जिसमें आपका open book test है case study है PPT या poster presentation है ठीक है या कहें simulation और coding या virtual model making भी है आपकी और last आपका group discussion तो इसमेंसे कोई दो activity आपको perform करनी है ठीक है इसके बाद outcomes तो यहां पर आपका जो machine tool technology जो subject है इसको पढ़ने के बाद या पूरा तरीके से study करने के बाद जो students हैं उनको एक तो understanding आएगी basic जो manufacturing process है उसके बारे में ठीक है और दूसरा in manufacturing process में जो different operations perform हो रहे हैं ठीक है उसके बारे में और जो operations आप perform कर रहे हैं वो किस machines के थूल थू आप यूज कर रहे हैं कौन सा machine tool use करके आप इन operations को perform कर रहे हैं ठीक है तो आप उस machine tool का use भी देखेंगे आसानी से आप उसको देख सकते हैं कोई worker उसको use कर रहा है तो वो सही तरीके से कर रहा है के नहीं कर रहा है यह सभी चीज़ें आपके आसानी से समझ में आएंगे तो यह आपका सब्जेक्ट का आउटकम से रिसर्च इसको नए नए manufacturing process develop करना advanced manufacturing process improve करना या जो advanced modern manufacturing process है ठीक है तो कुछ ऐसे नॉर्मल जो आपके operations है वो तो conventional जो मशीन टूल से उस पर perform हो जाते हैं लेकिन advanced या accuracy ठीक है या कोई hard material है उसकी मशीनिंग करना है तो उसके लिए आपको advanced manufacturing process या advanced machine tools के ऊपर जाना होता है ठीक है तो यह नए नए आपके research scope है ठीक है manufacturing process या machine टूल को improve करना कि यह different references आपके different books है वर्क्रॉप प्रेक्टिस वाइश्वाइश्वाइश्वाण सिंग एलिमेंट और वर्क्रॉप टेक्नलोजी हजरा चोदरी MP Groover है इसके लावा आपकी manufacturing engineering and technology कल्पक जयान है ठीक है तो यह different reference तो यहां पर एक overview देखा आपने किस तरीके से machine टूल टेक्नलोजी के अंदर आपका क्या study करना है आपको उसके outcomes है objectives क्या है ठीक है और क्या experiment है activity किस तरीके से कौन सी activity आपको select करनी है ठीक है तो यह सभी जो points है यह सभी points आपको study करने है semester के अंदर ठीक है okay thank you झाल झाल